हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों ये वीडियो भी आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में आपको उस चीज़ के बारे में बताने वाला हूँ जिसमें सबसे ज़्यादा लोग बार गलती करते हैं। और यहाँ पे मैं बात करने वाला हूँ, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हो कि यहाँ पे Slab में आप एक Beam को देख रहे हैं, ये हमारा एक लटक Beam है जिसको कुछ लोग फ्लोर Beam या Slab Beam भी बोलते हैं। हमें ये Beam, इस तरह के Beam अपनी छत में देने काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाते हैं जब आपका कोई भी स्ट्रक्चर आरसीसी का बन रहा होता है, जैसे कि आपका कोई होल है या कमरे की दीवारें हैं या कहीं भी है जिससे हमारा लोड आसानी से ट्रांसफ़र हो सके कॉलम पर। तो इस तरीके से Beam की ज़रूरत तो आप समझ गए कि क्या ज़रूरत होती है, लेकिन कमी यहाँ पर लोग बार क्या करते हैं कि इसके Size को वो सही तरीके से दे ही नहीं पाते। अगर मैं कम से कम Size की बात करूँ तो वो कम से कम Size भी सही से नहीं रख पाते। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपसे एक चीज़ कहना चाहूँगा कि इस वीडियो में बताई गई जो भी मेरी बातें होंगी वो आप एक नॉर्मल घर बनाते समय उसमें अप्लाई कर सकते हैं। बट अगर हम बात करें किसी हाई राइज बिल्डिंग की या कोई आपका कमर्शियल बन रहा है तो मैं पे यहाँ पे कहना चाहूँगा कि आप फिर वहाँ पे किसी स्ट्रक्चर इंजीनियर की हेल्प लेके ड्राइंग की मदद से ही उसको डिज़ाइन करें। ऐसे जो भी Size में लो उस चीज़ को आप लेके नहीं चल सकते वहाँ पे, क्योंकि वहाँ पे बहुत सी चीज़ें होती हैं कि बिल्डिंग पे क्या लोड आ रहा है। जैसे आप इस वीडियो में देख पाएंगे कि ये काफ़ी हैवी Beam है और ये डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा ध्यान में रख के किया गया है कि क्या लोड इस पर आने वाला है। तो इसलिए यहाँ पे जो वीडियो में बताऊँगा वो चीज़ हमारी नॉर्मल हाउस के लिए रहेगी। साथ ही मैं आपको ये भी बताऊँगा कि अगर आपके कोई बिल्डिंग, अगर मान लो नॉर्मल घर से हटके कुछ और भी बिल्डिंग है हमारी, जैसे कि आप कमर्शियल बिल्डिंग ही ले लो, आप हाई राइज बिल्डिंग भी ले लो, तो उसकी जो डेप्थ होती है, लटक होती है, वो कैसे हम डिफाइन करते हैं या कैसे हम निकालते हैं कि हमारा अगर Beam की जो गहराई रहेगी वो क्या रहने वाली है। तो दोनों ही चीज़ के बारे में बताने वाला हूँ। लेकिन हाँ, ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट उन लोगों के लिए जो एक घर को बना रहे हैं, चाहे वो ठेकेदार हैं चाहे वो मकान मालिक है। सो प्लीज़ वीडियो में एंड तक बने रहना। देखो, सबसे पहले हम बात करेंगे कि लोग बार गलती करते क्या हैं। अगर पहले सबसे पहले गलती के बारे में पता होना चाहिए तभी तो हम उसमें चेंज करेंगे। तो गलती क्या होती है, वो होती है Beam के साइड में। वो Beam के साइड में जो गलती करते हैं वो क्या करते हैं, जैसे मान लो कि कोई भी आप छत में Beam दे रहे हो, आपने उसकी जब सेटरिंग करते हैं या जो भी करते हैं, चाहे वो दीवार के ऊपर Beam आ रहा है, चाहे वो आपका कोई फ्लोर में मतलब ऐसा होल की जगह या कोई आपका बालकनी की जगह या फिर कोई कह सकते हैं कि पोर्च की जगह, तो वहाँ पर वो क्या करते हैं, Beam ka size देते हैं 9 इंची बाय 9 इंची का, यानी कि 9 इंची चौड़ाई रखते हैं और 9 इंची ही उसकी गहराई रखते हैं। जैसे कि आप ये देख रहे हैं कि यहाँ पर लटक जो रखी रखी जाएगी वो 9 इंची ही रखी जाएगी। अब यहाँ पे मैं आपको कहना चाहूँगा कि देखो, आपको ना जो Plinth Beam होता है उसकी बात अलग है। मैंने वीडियो में कभी कहा था कि Plinth Beam का जो Size है वो 9 इंची बाय 9 इंची रख सकते हैं जब आप एक मंजिल घर को बना रहे हैं। लेकिन यहाँ पे आप छत की बात करें तो आप कभी मत ऐसा करना कि देखो, मैं आपको रिकमेंड बोलूँगा कि आप कम से कम देखो देखो अगर मैं Beam की Size की बात करूँ तो नौ बाय बारह का रख सकते हैं या फिर नौ बाय पंद्रह का रख सकते हैं, ठीक है। ये दो Size अपने नॉर्मल घर में आप यूज़ कर सकते हैं। बात करें जैसे आपकी कोई दीवार पर Beam जा रहा है तो वहाँ पर आप नौ बाय बारह का Beam रखेंगे, देखिए। और, और उसके बाद अगर कोई आपका ऐसा ऐसा जगह Beam आ रहा है जहाँ पे आपका कोई भी नीचे दीवार वगैरह नहीं है, जैसे कि कोई होल हो गया या कुछ हो गया, तो वहाँ पे आप नौ बाय पंद्रह का रख सकते हैं। अब ये मैंने देखो नौ बाय नौ का जो लोग बार रखते हैं उसमें क्या होता है, कुछ हिस्सा तो आपका क्या होता है Slab में ही चले जाता है और बचा कुचा जो हिस्सा होता है वो छः इंची सात इंची ही बचता है। और वही Beam आप अपने किसी पोर्च में दे देंगे, हॉल में दे देंगे, तो उतनी स्ट्रेंथ नहीं होती जितनी आपको नौ बाय बारह में देंगे। अगर नौ बाय बारह आप देते हैं तो उसमें कम से कम नौ इंची आपकी लटक नीचे रहेगी।
और कुछ हिस्सा उसका आपका Slab में चले जाता है। तो ये मेरा जो कहना है आपसे, इस तरीके से आपको देना चाहिए। ये Size जो रहेगा वो आपका रहेगा जब आप एक नॉर्मल घर को बना रहे हैं। अगर मान लो ये दीवार पे कोई Beam जा रहा है तो नौ बाई बारह का Size आप रखेंगे, ठीक है, और लटक बारह इंची रखनी है उसकी जो रहने वाली है। और अगर हम उसकी बात करें, जैसे आपका कोई आ, आ, ऐसा जगह है जहाँ पे मान लो कि नीचे कोई दीवार नहीं है, सिर्फ होल वगैरह है, खाली स्पेस रहेगा, फ्री में आपका Beam वो लटका रहेगा, तो वहाँ पे आप नौ बाय पंद्रह का रखेंगे। तो ये दो Size आप दे सकते हैं अपने घर में, जो भी आप अपने घर को बना रहे हैं, एक मंजिल या दो मंजिल। अभी हम बात कर लेते हैं कि जैसे मान लो कि आपकी जो बिल्डिंग है वो काफ़ी बड़ी है, या फिर आप तीन मंजिल चार मंजिल घर बना रहे हो, तो आप कैसे पता करें कि Beam की लटक क्या होने वाली है। पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारी जो बिल्डिंग में Beam इस्तेमाल होते हैं वो अलग अलग तरह के होते हैं। जैसे कि सिंपली सपोर्टेड Beam होता है, और आपका कंटिन्यूस Beam होता है, और आपका कैंटिलीवर Beam होता है। तो सिंपली सपोर्टेड Beam जो होता है, मैं आपको थोड़ा सिंपल तरीके से बताऊंगा। दो कॉलम के बीच में जो Beam माना जाता है वो सिंपली सपोर्टेड Beam होता है। अगर मान लो जितनी भी उसकी लंबाई है उस Beam की, तो उसको आप बीस बीस से डिवाइड कर दोगे तो जो आएगा उसकी आप उसको लटक रखोगे उतनी, यानी कि जो Beam लटका वो दिखाई देता है। ये हो गया आपका जब आप किसी बिल्डिंग की Beam में जो डेप्थ है उसको निकाल रहे हो। अभी बात कर लेते हैं जो कंटिन्यूस Beam होता है। कंटिन्यूस Beam क्या होता है, जैसे मान लो कि वो लगातार वो एक ही Beam काफ़ी लंबा लंबा जा रहा है, जैसे कि वो तीन चार कॉलम से होता हुआ गुजर चुका है, तो वो कंटिन्यूस Beam होता है। अगर उसकी लटक की बात करें तो जितनी लंबाई होगी उसको 25 से डिवाइड कर देंगे तो जो निकल के आएगा वो उसकी आप लटक या डेप्थ रखेंगे। अब बात करते हैं कैंटिलीवर Beam. कैंटिलीवर Beam जो होता है, जैसे कि मान लो कि आपके छज्जे की साइड आपने निकाल दिया, या फिर आप समझ लीजिए कि जो एक साइड से सपोर्ट होता है और एक साइड से सपोर्ट नहीं होता, तो वहाँ पे आपका जितनी लंबाई है उसको सात से डिवाइड कर देंगे तो वहाँ पे जो आएगा उसकी डेप्थ रखेंगे। आ, आ, हो सकता है कि आपको जो मैंने ये तीन चीज़ें बताई वो आपको समझ में आई नहीं आई, बट हाँ ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी होती हैं। बट जो आपको नॉर्मल Size आपका एक घर के लिए होना चाहिए वो मैंने आपको बता दिया है, इसलिए यहाँ पे ये चीज़ें ध्यान रखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। मैं हमेशा से अपनी वीडियो में कहता हूँ कि आपको कॉलम, Beam, जो भी हमारे स्ट्रक्चर होते हैं, चाहे कॉलम है, Beam है, Foundation है, Slab है, इसमें किसी तरह की कोई भी कंजूसी नहीं करनी चाहिए। और यहाँ अगर आपने इस वीडियो से कुछ सीखा है, क्योंकि मेरा हमेशा से मोटिव ये रहता है कि मैं उन लोगों की मदद कर पाऊँ इस वीडियो से, अपनी वीडियो से, जो लोग घर तो बना रहे हैं बट वो किसी भी तरीके का कोई भी अदर गाइडेंस उनको नहीं मिल रही है, या वो टोटली डिपेंड किसी ठेकेदार पे हो रहे हैं या किसी थर्ड पर्सन पे हो रहे हैं। मैं हमेशा से कोशिश करता हूँ कि मैं अपनी इन वीडियो से उनको हेल्प कर पाऊँ। और जो आ, ऐसे एरिया में हैं जहाँ तक वो उतनी सर्विस या उतनी गाइडेंस नहीं ले पा रहे हैं, जैसे कि कोई आ, इतना उनके पास तो बजट नहीं है कि वो किसी इंजीनियर को हायर करें, ये सब चीज़ें, तो कहीं ना कहीं ये जो मेरा मोटिव है यही है कि मैं आपको इस इन सभी वीडियो से आप तक इतनी हेल्प पहुंचा पाऊँ कि आप अपने घर को एक अच्छे तरीके से बना पाएँ, क्योंकि लाइफ में घर हर कोई एक बार ही बना पाता है जो एक आम आदमी है। इस वीडियो से आपने अगर कुछ भी सीखा है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना अभी तक नहीं किया है तो, और वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना, और भी वीडियो मैंने इस चैनल पर डाल रखी है तो जाकर उनको देख लेना। Thank you for watching video, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।